कोरोना वाइरस के डर से हब चाइना ही नहीं, पूरी दुनिया हिल चुकी है और इंडिया को भी ये उसी तेजी से नौकसान पहुचाने की ताक में है किसने सोचा था कि डायमंड क्रूज पर अपने परिवार और दोस्तों के साथ छुटिया मनाने जाएंगे और वहाँ ऐसी सिचुएशन हो जाएगी कि अपनी जान तक को बचाने के लिए सरकार को रेस्क्यू करने के लिए बोलना पड़ेगा वहीं पूरी दुनिया में कॉरोना वाइरस से कन्फर्म पेशेंट्स की संख्या बढ़कर 60,414 हो गई है अकेले वेंस्डे को 15,400 लोग ने कॉरोना वाइरस का टेस्ट पॉजिटिव पाया गया है अब ये सवाल उड़ता है क्या चाइना कॉरोना वाइरस से बच भी पाएगा क्यूकि इस डेडली वाइरस से मरने वालों के लोगों की संख्या बढ़कर 1370 हो गई है जिसमें अकेले 13 फरवरी को 233 लोगों के मरने की नियूस सामने आई है और वो सभी लोग चाइना से ही है आप सभी इस वीडियो के एंड तक बने रहें क्यूकि इस वीडियो में मैं बात करूंगी पहला, कैसे इंडिया में कॉर्णा वाइरस अपने पाउं फिला रहा है अब भारत में वाइरस से इंफेक्टिट पेशेंट्स का काउंट 3 से बढ़कर 5 हो गया है दूसरा, डायमाइन क्रूस पर फसे इंडियन्स पर इस टाइंग क्या बीत रही है तीसरा, क्यों जपान क्रूस में फसे भारतियों को नहीं निकलने दे रहा चोथा, कैसी एक औरना वाइरस से संक्रमित लोगों का आंकड़ा एक दिन में हजारों में बढ़ रहा है और पांचवा, क्या मोधी सरकार जपान के क्रूस में फसे इंडियन्स को बचा पाईगी? अब बात करते हैं क्या है इस डायमेंड प्रिंसेस क्रूस की स्टोरी डायमेंड प्रिंसेस नाम का क्रूस जो 25 जनवरी को जपान से हौंकों के लिए निकला था इस क्रूस शिप पे कुल मिलाकर 3711 लोग सवार थे जिन में से 132 क्रूस मेंबर्स और 6 पसेंजर्स को मिलाके 138 भारतिय हैं 31 जनवरी को एक ऐसे हौंकों के शक्स का पता लगा जो कोरोना वाइरस से इंफेक्टेड था और उसने भी इसी Diamond Princess क्रूस में बाकी लोगों के साथ ट्रावल किया था इस खबर के बाद क्रूस शिप में हडकम मच गया और क्रूस में सवार लोगों का टेस्ट किये जाने पर चोका देने वाली बात सामने आई कि इन में भी करीब 218 लोग कॉरोना वाइरस से इंफेक्टेड हैं जिन में से दो इंडियन क्रू मेंबर्स हैं जिपान गवर्मेंट ने कहा कि इस क्रूस को 19 फरवरी तक क्वरंटाइन में रखा जाएगा किसी भी पसेंजर को शिप से नहीं उतरने दिया जाएगा अब WHO यानि की World Health Organization सहित पूरी दुनिया की नज़र Diamond Princess क्रूस पे है कहिए वुहान के बाद कॉरोना वाइरस का एपी सेंटर नहीं बन चुका क्योंकि चाइना के बाद किसी भी अन्य देश से जादा कॉरोना वाइरस के कनफॉर्म पॉजिटिव केस इस शिप पे डिटेक्ट हुए है और अभी तक कुल 3711 सवार लोगों में से आधो को भी स्कैन नहीं किया गया है और डेली कॉरोना वाइरस के नए केस तो सामने आ ही रहे है अब बात करते हैं कि इतनी जल्दी कैसे फैला ये वाइरस हॉंग कॉंग से जपान के रूट पे इनीशिली बस 10 लोग इस डेडली वाइरस से पीडित थे पर जैसे कि मैंने पहले की वीडियो में बताया तेजी से ये वाइरस फैल रहा है और चाइना जैसे सूपर पावर की भी बस में ये नहीं रहा है अब बात करते हैं कि भारत सरकार अपने नागरिकों को बचाने के लिए क्या कदम उठा रही है फॉरण मिनिस्टर एस जैस शंकर जी ने ट्वीट करके इस न्यूस को कन्फर्म किया है कि क्रूस पे सवार दो इंडियन का कॉरना वाइरस का टेस्ट पॉस्टिव आया है इस टाइम इंडिया का जैपान एडिमिस्ट्रेशन के साथ डायलोग जारी है और साथ ही मिनिस्टर्स ने भी बताया कि वो शिप में फसे इंडियन क्रूस मेंबर्स और पसेंजर्स के साथ भी कॉंटिनियूस कॉंटाक्ट में है उनकी स्तीती का जाइजा लिया जा रहा है और उनको रेस्क्यू करने सही सभी ऑप्शन्स पे विचार किया जा रहा है क्यूंकि जान का बहुत खत्रा बना हुआ है इसलिए क्रूस शिप में फसे इंडियन्स की फैमिली अपने अपने स्टेट के MP से गुहार लगा रही है कि उनके फैमिली मेंबर्स को जल्दी से जल्दी निकाल लिया जाए एक-एक मिनट काटना उस क्रूस में जहां ये वाइरस फैला हुआ है आप सोच सकते हैं हवा में फैले जहर की तरह है सास लिया तो मरे, सास नहीं लिया तो भी मरे लेकिन इस वक्त क्योंकि जपान ने इस क्रूस को क्वरेंटाइन में रखा हुआ है इसलिए जपान गवर्मेंट की पर्मीशन के बिना इंडियन्स को भी बाहर निकालना मुश्किल है इस टाइम इंडियन्स ही नहीं बलकि सभी नाशनल्स के लोग अपनी गवर्मेंट से रेस्क्यो ओप्रेशन चलाने की बात कर रहे हैं पूरी शिप पर इस टाइम टेंशन और पैनिक का मौहल है एक वीडियो जारी हुआ है जिसमें क्रूज में फसे इंडियन्स ने प्राइम मिनिस्टर नरेंदर मोधी जी से गुहार लगाई है कि अभी तक उनका किसी प्रकार का कोई टेस्ट नहीं किया गया है वो फसे हुए हैं और उन्हें निकलने भी नहीं दिया जा रहा है तो आप प्लीज हमें रेस्क्यू करवा के वापिस अपने देश बुला लीजिए मैं आपको ओ क्लिप दिखाना चाहती हूँ देखिए अब सवाल आता है कि क्यों जपान क्रूज में फसे लोगों को बाहर निकाल कर कोई रिस्क नहीं लेना चाहता कोरोना वाइरस का नाम सुनते ही सभी देश काप रहे हैं यही वज़ा है कि क्रूज में फसे लोगों को उतरने नहीं दिया जा रहा क्योंकि कौरोना वाइरस से पिडित लोग जब बाहर आएंगे दूसरे लोगों के संपर्क में आएंगे तो उनमें भी ये वाइरस फैल जाएगा इसलिए शिप के अंदर उन्हें 14 डेज के क्वारंटाइन में रखने का डिसीजन लिया गया है अंटिल फेबररी 19 किसी को भी क्रूस से बाहर आने की अनुमती नहीं है ये भी खबर है कि जिन लोगों की एज 80 से उपर है और तब्यत खराब है और जिन लोगों के रूम से बालकनी नहीं है केवल उन ही को क्रूस से निकाला जा रहा है लेकिन एक बार सोच के देखिए उन फसे पैसेंजर्स और उनकी फैमली पे क्या वीत रही होगी उनका दस बै दस का कमरा जेल बन कर रहे गया है क्या वुहान के बाद डाइमंड प्रिंसिज कोरना वाइरस का एपी सेंटर बन गया है अब बात करते हैं कि क्यूं इस क्रूस पे बिगडी सिचुएशन को टाइम पे नहीं संभाला गया ऐसा इसलिए भी हुआ क्योंकि लोग जब शुरू में कॉरना वाइरस से बिमार होने लगे उन्हें लगा कि ये पानी के जहाज में ट्रैवल करने से उनको मोशन सिकनेस या फिर डिजिनेस फील हो रही है लेकिन ये खबर जैसे जैसे चाइना से फैलनी शुरू हुई और इंटरनाशनल मीडिया ने कवर की तो पता चला कि एक इनसान जिसने क्रूस को बोड किया था वो इस वाइरस से इंफेक्टेड था डाइमेंड क्रूस शिप को पांच अलग-अलग कंट्रीज पे उतरने की रिक्वेस्ट की बट कॉरोनावाइरस की खत्रे को देखते हुए सब ही कंट्रीज ने मना कर दिया उनको डर था कि कहीं उनके देश में ना फैल जाए और फिर क्रूस की स्पीड कम होने की वज़े से इसे जपान में वापिस आने में हफ्ता लग गया और तब तक कॉरोनावाइरस अपना काम कर चुका था डबलू एचो ने कॉरोनावाइरस को ग्लोबल क्लैमेटी को रिक्लियर कर ही दिया था अभी फिर से उन्होंने सभी देशों से अपील की है कि वो इस वाइरस से लड़ने के लिए अपनी मजबूत तयारी कर ले अब बात करते हैं कि इसको रोकने के लिए भारत क्या कदम उठा रहा है कॉरोनावाइरस के देश में बढ़ते प्रकोब को देखते हुए हेल्थ मिनिस्टर हर्ष वर्दन जी ने डेली में हेल्थ स्टाफ में एमर्जेंसी मीटिंग बुलाई और जानकारी दी कि इस वाइरस की अवेरनेस मुहीम को और तेज किया जाएगा दोस्तों अगर आपको थोड़ा सा भी लगता है कि आपको ये वीडियो देखने के बाद कुछ नया सीखने को मिला है जिसमें आपको डराने या भहे जगाने वाली नहीं बलकी जागरू करने वाली जानकारी दी गई है तो प्लीज प्लीज आप मेरे चानल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करें और हाँ अगर वीडियो पसंद आई है तो एक लाइक तो बनता है और अगर नहीं आई है तो कमेंट करके ज़रूर बताना